Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की क्लास में डिस्कस करेंगे Machine Control Unit MCU के बारे में। MCU किसी भी CNC सिस्टम का हार्ट होता है, यानी कि Machine Control Unit हार्ट होता है किसी भी CNC सिस्टम के लिए। MCU की दो सब यूनिट्स होती हैं, दो यूनिट्स होती हैं, एक दो पार्ट होते हैं, सब यूनिट बोल दो या पार्ट बोल दो, एक तो DPU, एक CLU, Data Processing Unit, Control Loop Unit. First data processing unit जब भी पार्ट प्रोग्राम रिसीव करेगा यानी कि MCU में जाएगा तो उसको DPU पहले इंटरप्ट करता है, इंटरप्रेट करता है या और उसको एनकोड करता है पार्ट प्रोग्राम को, जो कि इंटरनल मशीन कोड के रूप में। यानी कि पार्ट प्रोग्राम MCU के अंदर जाता है, MCU में जाएगा, MCU में जाएगा और MCU में क्या है, DPU और CLU दो इसके पार्ट हैं। तो डाटा जो भी पार्ट प्रोग्राम होगा MCU के अंदर जाएगा जब भी, तो वो कहाँ पे कौन से पार्ट में जाएगा, ये DPU में जाएगा। और ये जो भी पार्ट प्रोग्राम है उसको समझेगा क्लियरली, उसको डिटेल में देखेगा कि क्या है और पार्ट प्रोग्राम को एनकोड करेगा जो मशीन, इंटरनल मशीन कोड है उसी के अकॉर्डिंग। यानी कि पार्ट प्रोग्राम को हमने एक लैंग्वेज में लिखा है लेकिन इसको मशीन लैंग्वेज के अंदर इंटरप्ट करेगा, एनकोड करेगा, इसको ट्रांसलेट करेगा DPU। जो इंटरपोलेटर है DPU का, कैलकुलेट करेगा इंटरमीडिएट पोजीशंस, जो कि मोशन की इंटरमीडिएट पोजीशन मोशन के दौरान जो भी होनी है, किस टर्म में करेगा, BLU, यानी कि बेसिक लेंथ यूनिट टर्म में करेगा। यानी कि जो इंटरपोलेटर है DPU के अंदर कैलकुलेट करेगा जो भी पोजीशंस या मोशंस जो भी होने हैं उनको बेसिक लेंथ यूनिट में कन्वर्ट करेगा, जो कि एक स्मॉलेस्ट यूनिट है जिसको कंट्रोलर हैंडल करता है। क्योंकि मशीन की कुछ लैंग्वेज होती है, हमने प्रोग्राम लिख तो दिया लेकिन मशीन अपनी लैंग्वेज में उसको ट्रांसलेट करेगी, एनकोड करेगी। और जो भी कैलकुलेटेड, जो भी मशीन लैंग्वेज ने कैलकुलेट करा अपने अंदर कैसे कैसे उसको काम करना है, जो भी डाटा है कैलकुलेटेड डाटा वो जाएगा CLU के अंदर। यानी कि आगे काम होने के लिए जो MCU के दो पार्ट थे DPU and L C, CLU, तो ये उसके बाद DPU के बाद जाएगा CLU, यानी कि Control Loop Unit. तो डाटा जो DPU से कन्वर्ट, जो DPU से डाटा जो आया वो कन्वर्ट करेंगे इनटू इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में।
CLU में क्या होता है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट होता है। जो DPU से जो डाटा आया उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट करते हैं। और जो CLU कंट्रोल करता है ड्राइविंग सिस्टम, यानी कि जो भी सिस्टम काम करने वाला सिस्टम होता है उसको ड्राइविंग सिस्टम को कंट्रोल करता है। और जो भी मोशंस होते हैं, एक्चुअल में जो मोशन कौन कर रहा है, जो मशीन को चलाने वाला यानी कि ड्राइविंग सिस्टम कर रहा है, तो जो Control Loop Unit से जो भी इंफॉर्मेशन जो है वो क्या होगा, उसके द्वारा जो ड्राइविंग सिस्टम कंट्रोल होगा, जिसके द्वारा मोशन कंट्रोल होंगे मशीन के। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे देखे जाए, जैसे कि कुछ फंक्शन है, जैसे कि मशीन स्पिंडल से रिलेटेड फंक्शन हो गया, यानी कि कब मशीन स्पिंडल ऑन होगा कब ऑफ होगा, या कूलेंट कब ऑन ऑफ होना है, या जो टूल क्लैंप कब ऑन चाहिए कब ऑफ चाहिए। तो इस तरीके से जो भी ये काम ऑन ऑफ या जो भी फंक्शनल रिक्वायरमेंट है, ड्राइविंग सिस्टम जो काम कर रहा है, ये MCU कंट्रोल करता है। और ये इंटरनल मशीन कोड के अकॉर्डिंग कंट्रोल करता है, क्योंकि कोडिंग जो किया हमने, पार्ट प्रोग्राम बनाया, वो एक अलग लैंग्वेज में था, मशीन की लैंग्वेज अलग होती है, मशीन अपना इंटरनली कैलकुलेट करती है मोशंस को, मोशंस को इंटरनली मशीन लैंग्वेज में कंट्रोल करती है। उसी के द्वारा जो भी रियल में काम होता है, जो डायरेक्शन देने का काम होता है ड्राइविंग सिस्टम को MCU प्रोवाइड करता है। पहले वो इंटरनली करेगा। जो Data Processing Unit में क्या होता है, इंटरनली कैलकुलेशन करती है कि कहाँ पे मूवमेंट होना है, कैसे मूवमेंट करना है, ये मशीन लैंग्वेज में होता है। फिर ये Control Loop Units में जाता है जो कि कंट्रोल करता है वेरियस सिस्टम के जो वर्क हो गया, कैसे जो भी मोशंस हो गए ड्राइविंग सिस्टम के, तो ये Control Loop Units करती हैं। तो ये था डिस्कशन इसके बारे में, Machine Control Units के बारे में, बेसिक इंट्रोडक्शन की क्या होता है, इसके जो एलिमेंट्स कौन-कौन से एलिमेंट्स होते हैं, और बाकी के जो भी टॉपिक्स हैं बाकी के वो आगे की वीडियोस में अपलोड कर दिए जाएंगे। तो अगर आपने मेरी प्लेलिस्ट को चेक नहीं कर रहा है तो आप चैनल की प्लेलिस्ट को चेक कर लीजिए, अगर आपके लिए हेल्पफुल है तो। Thank you, have a nice day.